नमस्कार, स्वागत है आपका chunav aaj tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। madhya pradesh में सोमवार को mohan cabinet का विस्तार हुआ है। ramniwas rawat जो लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे, उन्हें कैबिनेट मंत्री पद की शपथ दिलाई गई है। राजभवन में यह कार्यक्रम हुआ, महज 20 मिनट का यह कार्यक्रम था, क्योंकि सिवाय ramniwas rawat के किसी और ने मंत्री पद की शपथ नहीं ली। आपको बता दें कि mohan cabinet का यह पहला विस्तार माना जाएगा, क्योंकि पिछले साल mohan yadav ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी अपने दो उप मुख्यमंत्रियों के साथ। उसके बाद 25 दिसंबर को mohan cabinet के मंत्रिमंडल ने शपथ ली। आ, जो तमाम मंत्री थे, 28 करीब मंत्री थे जिन्होंने उस समय शपथ ली थी 25 दिसंबर को। और उसके बाद अब ये पहला विस्तार माना जाएगा जिसमें ramniwas rawat ने राजभवन में मंत्री पद की शपथ ली है। आपको बता दें कि ramniwas rawat कांग्रेस से 6 बार के विधायक है और ग्वालियर चंबल की राजनीति का एक बड़ा ओबीसी चेहरा भी है। ramniwas rawat ने chunav aaj tak से भी कल बात की थी। उन्होंने उपेक्षा का आरोप लगाया था कांग्रेस के ऊपर। उन्होंने कहा था कि वो इतने वरिष्ठ विधायक हैं लेकिन उनकी पार्टी में पूछ नहीं थी। यहां तक कि जब बात नेता प्रतिपक्ष बनाने की आई तो वो सबसे वरिष्ठ विधायकों में से थे, लेकिन नजरअंदाज कर दिया गया, किसी और को नेता प्रतिपक्ष बनाया गया। जाहिर सी बात है, इस बात को लेकर वो काफी ज्यादा नाराज थे। लेकिन chunav aaj tak आज आपको बताएगा कि आखिर क्या वजह रही कि कांग्रेस छोड़ने वाले, लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस छोड़ने वाले ramniwas rawat को लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद, और जब madhya pradesh में 29 की 29 सीटें भाजपा जीत गई तो उसके बाद कैबिनेट मंत्री बनाना पड़ा। तो आपको बता दें कि इसके पीछे की एक बड़ी वजह है ग्वालियर चंबल की राजनीति से ramniwas rawat का आना। फिलहाल अगर हम बात करें तो ग्वालियर चंबल का जो पूरा संभाग है उसमें प्रद्युमन सिंह तोमर को अगर हम देखें तो वो एक बड़े मंत्री के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। वो ऊर्जा मंत्री हैं, इससे पहले की सरकार में भी वो ऊर्जा मंत्री थे। प्रद्युमन तोमर के अलावा अगर देखे जाए तो कोई ऐसा बड़ा नाम ग्वालियर चंबल की राजनीति से mohan cabinet में जगह नहीं पा रहा था, और शायद यही वजह है कि ग्वालियर चंबल से एक और प्रतिनिधित्व ramniwas rawat के रूप में सरकार में लाया गया है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो श्योपुर जो है, जिस जिले के अंतर्गत विजयपुर विधानसभा आती है, जहां से विधायक हैं ramniwas rawat, वहां पे हमेशा से ये आरोप लगते रहे हैं कि वो बेहद पिछड़ा जिला है, कुपोषण की मार झेल रहा है, सिंचाई का मामला हो, अधोसंरचना की बात हो, श्योपुर जिला काफी पिछड़े जिलों में आता है। ऐसे में यहां से अगर मंत्री बनाया जाएगा तो जाहिर सी बात है श्योपुर के इलाक के जिलों को और आसपास के जो तमाम जिले हैं उन्हें इस बात का इल्म रहेगा कि उन्हें इस बात की जानकारी रहेगी कि उनके पास एक मंत्री हैं, और जाहिर सी बात है वो अब बेहतर तरीके से अपनी बातों को भोपाल तक पहुंचा सकते हैं।
मंत्री होने के चलते जाहिर सी बात है इलाके को अतिरिक्त फंड भी मिलेगा। लेकिन इन सब के इतर जो सबसे बड़ी बात है वो है भारतीय जनता पार्टी का कांग्रेस नेताओं को, कार्यकर्ताओं को यह संदेश देना कि कांग्रेस छोड़कर भाजपा में आने के बाद आपकी कद्र की जाती है, आपको नजरअंदाज नहीं किया जाता है। यही वजह है कि ramniwas rawat, जो कि एक बड़ा ओबीसी चेहरा है, उन्हें कैबिनेट मंत्री पद की शपथ दिलाई गई है। इसके जरिए एक तरीके से ये संदेश देने की कोशिश की गई है कांग्रेस कार्यकर्ताओं को कि अगर आप कांग्रेस छोड़ के भाजपा में आएंगे तो आपकी कद्र की जाएगी। कांग्रेस वैसे भी लंबे समय से विपक्ष में है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी ने बड़े पैमाने पे कांग्रेस में तोड़फोड़ का एक अभियान चलाया। बाकायदा इसकी जिम्मेदारी madhya pradesh के पूर्व गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा को दी गई। नरोत्तम मिश्रा को जिम्मेदारी दी गई, न्यू ज्वाइनिंग टोली का संयोजक बनाया गया और उसके बाद करीब तीन लाख से ज्यादा कांग्रेस के नेताओं ने, कार्यकर्ताओं ने, पूर्व मंत्रियों ने, सांसदों ने, पूर्व सांसदों ने, वर्तमान विधायकों ने पार्टी छोड़ी और उसके बाद वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए हैं। इससे पहले आपको बता दें कि साल 2020 में यह क्रम शुरू हुआ था जब कांग्रेस छोड़ करके 22 से ज्यादा विधायकों और मंत्रियों ने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली थी ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ मिलके। उस समय ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ आए ज्यादातर नेताओं को तत्कालीन सरकार में मंत्री भी बनाया गया था। उनमें से कई मंत्री उपचुनाव जीत करके अपने मंत्री पद को बरकरार रखा, उन्होंने रखा रहा, तो वहीं कुछ चुनाव हार गए थे जिन्हें बाद में निगम और मंडलों में नियुक्तियां देकर कहीं ना कहीं उस समय की कमलनाथ सरकार गिराने का इनाम भी दिया गया। लेकिन अब ramniwas rawat को चुनाव के बाद ज्वाइनिंग करवाने के साथ ही मंत्री पद देने के चलते भारतीय जनता पार्टी अब ये संदेश देने में जुटी हुई है कि अगर आप भाजपा में आते हैं तो फिर यहाँ पे आपको नजरअंदाज नहीं किया जाएगा। खासतौर से ये संदेश कांग्रेस के उन वरिष्ठ नेताओं के लिए है जो ये मान के चल रहे हैं कि वो कांग्रेस में वरिष्ठ तो हो गए हैं, लेकिन उनकी यहाँ उपेक्षा की जा रही है। ramniwas rawat के पीछे आपको बता दें कि कई कांग्रेस के ऐसे कार्यकर्ता हैं, नेता हैं जो कहीं ना कहीं कांग्रेस को गाहे बगाहे अपनी बात कहते दिख जाते हैं। सार्वजनिक मंच पर भी वो अपनी बात सामने रखते हैं। उनमें कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेता हैं। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इसके जरिए, जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया, वरिष्ठ विधायकों पर या वरिष्ठ नेताओं पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ये मान के चल रही है कि अगर उनको उपेक्षा का डर सता रहा है तो फिर उनके लिए ये संदेश है कि उनके लिए एक विकल्प खुला हुआ है। अगर कांग्रेस में नहीं तो विपक्षी दल जो है कांग्रेस का, भारतीय जनता पार्टी, जो कि madhya pradesh की सरकार में भी है और केंद्र में भी सरकार में है, कहीं ना कहीं वहां पर उनकी उपेक्षा नहीं बल्कि उनकी कद्र की जाएगी।